नमस्कार मित्रों, मैं doctor Agamya Saxena, interventional radiologist, Noble Hospital Misrod Bhopal में हूँ। हमने पिछले वीडियो में चर्चा करी थी वेरिकोज वेन्स बीमारी के बारे में और इंटरवेंशनल रेडियोलॉजी क्या होती है इसके बारे में। तो ऐसे ही एक इंटरवेंशनल रेडियोलॉजिकल तकनीक है, एक विधा है जिसको हम यूज़ कर सकते हैं डायबिटीज़ के पेशेंट्स में। डायबिटीज़ के एक विशिष्ट सबसेट ऑफ पेशेंट्स होते हैं जिनको हम डायबिटिक फुट बोलते हैं। उन मरीज़ों में इंटरवेंशनल रेडियोलॉजी का बहुत अहम रोल होता है। डायबिटिक फुट क्या होता है? कई डायबिटिक्स, खासकर अगर आप में से जो खुद डायबिटिक्स हो या जिनके घर में कोई डायबिटीज़ के मरीज़ हों, जिनको लंबे समय से डायबिटीज़ हो, उनमें से कई मरीज़ों को पैरों में आ, कई तरह की दिक्कतें शुरू हो जाती हैं। उन दिक्कतों में ये हो सकता है कि पैर सुन्न हो रहा है, पैर की उंगलियों में जलन महसूस हो रही है, पैर काला पड़ रहा है, खासकर पैर की उंगलियों की टिप्स काली पड़ रही हैं, जिनको हम प्री गैंग्रीनस या गैंग्रीनस चेंजेस बोलते हैं, या पैर में कई बार घाव हो जाते हैं। ये घाव भर नहीं पाते हैं, मतलब वो किसी भी तरह तरह की दवाइयों को, मरहम पट्टियों को इस्तेमाल करते हैं, लेकिन वो घाव नहीं भर पाते हैं, जिनको हम नॉन हीलिंग अल्सर्स बोलने लगते हैं मेडिकल भाषा में। इसी के साथ पैर पूरी तरह से सुन्न भी हो सकता है। ये होता क्यों है? डायबिटिक फुट के तीन प्रमुख कारण होते हैं। उन कारणों में एक होता है न्यूरोपैथी, मतलब वहाँ की नर्व्स डैमेज होने लगती हैं। नंबर दो कारण इनस्टेबिलिटी, मतलब मरीज़ को न्यूरोपैथी के कारण समझ में नहीं आता है कि मैं पैर अपना ठीक से कैसे रखूं और किस पार्ट के बल पर रखूं। और नंबर थ्री, जिसमें इंटरवेंशनल रेडियोलॉजी का रोल होता है, वो होता है ब्लड सप्लाई में दिक्कत होना, क्योंकि उम्र के साथ, डायबिटीज़ के साथ ब्लड शुगर ज़्यादा होने की वजह से, ब्लड प्रेशर भी ज़्यादा होने की वजह से, और कई ऐसे मरीज़ जो लंबे समय से तंबाकू का सेवन कर रहे हैं, चाहे तो सिगरेट बीड़ी के रूप में या तंबाकू चबाने के रूप में, इन सारे मरीज़ों में खून की नसों में रुकावटें आने लगती हैं। ये रुकावटें, हाँ, हमने सुना होगा जैसे जिनको हार्ट अटैक आ जाता है, वो क्यों आता है? क्योंकि हार्ट की नसें जो हार्ट को ब्लड सप्लाई दे रही हैं उनमें सिकुड़न हो जाती है, तो ब्लड सप्लाई कम जाती है, तो एक समय आता है कि हार्ट का वो हिस्सा डेड होने लगता है, यानी कि मृत होने लगता है, जिसको हम हार्ट अटैक बोलते हैं साधारण आम भाषा में। पर उससे पहले की स्टेज होती है जिसको हम एंजाइना बोलते हैं, मतलब ब्लड सप्लाई कम जा रही है लेकिन अभी उतनी जा रही है कि वो हिस्सा मृत ना हो पाए।
ऐसे ही पैरों की नसों में सिकुड़न शुरू हो जाती है। शुरुआती स्टेजेस में मरीज़ जब चलते हैं तो उनको पैरों में, पिंडलियों में खासकर दर्द शुरू होता है। क्यों शुरू होता है? क्योंकि जब उनको चलना पड़ रहा है तब वहाँ ज़्यादा ऑक्सीजन की ज़रूरत पड़ रही है, लेकिन वो ऑक्सीजन वहाँ तक पहुँच नहीं पा रही है क्योंकि ब्लड सप्लाई कम है। तो मसल्स जब चैलेंज हो रही हैं और उनको ज़्यादा ऑक्सीजन की ज़रूरत पड़ती है, ऑक्सीजन नहीं पहुँच पाई तो मरीज़ को दर्द होने लगता है, मरीज़ को रुकना पड़ता है। टिपिकल डायबिटिक फुट के मरीज़ों की हिस्ट्री ये होती है कि साहब हम 100 मीटर, 200 मीटर, 300 मीटर इतना चल पाते हैं, उसके बाद हमको रुकना पड़ता है क्योंकि हमको पैरों में थकान महसूस होने लगती है या ऐसा लगता है कि कुछ भरने लगा है पैर में और हमको रुकना ही पड़ेगा। उसके बाद वो फिर चल देते हैं थोड़ा सा और फिर रुकना पड़ता है। तो ये शुरुआती स्टेज होती है, लेकिन एक क्रिटिकल स्टेज आती है जब जो जब पैर की नसों की, खून की नसों की ब्लड सप्लाई इस हद तक कम हो गई है या इस हद तक ख़त्म हो गई है कि बिना चले भी उस पैर में दर्द होने लगता है या बिना चले भी उस पैर की त्वचा में घाव बनने लगते हैं या गैंग्रीनस चेंजेस आने लगते हैं, जिसको हम कालापन बोलते हैं। ये एक ख़तरनाक स्टेज है, इसको हम क्रिटिकल लिम्ब इस्कीमिया बोलते हैं और इस स्टेज में कुछ ना कुछ जल्दी से जल्दी इंटरवेंशन होना ज़रूरी है। आमतौर पर मैंने ये देखा है कि ऐसे मरीज़ों को लगभग तुरंत ही सलाह दे दी जाती है कि आप अपना पैर का कुछ हिस्सा कटवा लीजिए, जिसको हम एम्प्यूटेशन बोलते हैं। जैसे एक उंगली ख़राब हो गई है उसको हम काट देते हैं, या पैर को हम एंकल के लेवल पे कट कर देते हैं, या घुटने के नीचे या घुटने के ऊपर के लेवल पे कट कर देते हैं। कभी-कभी ये ज़रूरी भी होता है, लेकिन कई केसेस में हम ऐसे पैरों को या ऐसे पैरों की उंगलियों को बचा सकते हैं इंटरवेंशनल रेडियोलॉजी तकनीक्स के द्वारा, क्योंकि अगर हम ब्लड सप्लाई खोल सकेंगे तो उस एरिया की ब्लड सप्लाई फिर से स्टार्ट हो जाएगी, फिर से शुरू हो जाएगी और वो वो हिस्सा शायद कटने से बच जाए। क्योंकि हमको ये समझना होगा कि एम्प्यूटेशन एक बहुत ही ट्रॉमेटिक चीज़ है, ना सिर्फ फिज़िकली बल्कि मेंटली भी। आप सोच के देखिए, अगर किसी इंसान के पैर के किसी हिस्से को काट दिया जाए तो उसके लिए वो कितनी बड़ी डिसेबिलिटी है। तो आ, हमारी तकनीकें के द्वारा जब हम एंजियोप्लास्टी या स्टेंटिंग टेक्निक्स करते हैं तो हमारा एम होता है, सबसे पहला एम होता है पैर को बचाना। अगर हम पैर को पूरी तरह बचा ले जाते हैं तो इससे अच्छा और इससे बड़ा कुछ नहीं है। इसी को हम लिम्ब सैल्वेज टेक्निक्स बोलते हैं। तो एग्जाम्पल के तौर पे देखिए कि अगर जांघ की पास की एक नस होती है जिसको हम सुपरफिशियल फेमोरल आर्टरी बोलते हैं, अगर उसमें ब्लॉकेज आ जाता है, जो बहुत कॉमनली डायबिटिक्स में होता है, तो उस ब्लॉकेज को हम कई तकनीकों से खोल सकते हैं। जो सबसे बेसिक तकनीक है उसको प्लेन बलून एंजियोप्लास्टी बोलते हैं। हमने उस ब्लॉकेज को एक तार के द्वारा क्रॉस किया और एक बलून, एक स्पेशलाइज्ड फुग्गा बलून जो है उसको हमने फुला दिया। उसके फुलाने से हम मैकेनिकली हम उस नस को खोल पाए।
जब नस खुल जाती है तो ब्लड फ्लो रीस्टोर हो जाता है, मतलब ब्लड फ्लो वापस चालू हो जाता है और हमको कुछ ही दिनों में, कई बार कुछ ही घंटों में और कई बार कुछ ही मिनटों में मरीज़ के पैर में बदलाव महसूस होने लगता है, उनको बेहतर महसूस होने लगता है पैर में। लेकिन दिक्कत क्या है? दिक्कत यह है कि ये सिकुड़न वापस लौट के आ सकती है, क्योंकि ये सिकुड़न जिन कारणों से आई है, जैसे डायबिटीज़ की वजह से या तंबाकू सेवन की वजह से या उम्र की वजह से, इन कारणों को तो एकदम से ठीक नहीं किया जा सकता। तो प्लेन बलून एंजियोप्लास्टी के बाद नस फिर से सिकुड़ने की संभावना हो सकती है। इसलिए हम मरीज़ों को कई बार उससे एक बेहतर ऑप्शन है जिसको स्टेंट बोलते हैं, जो हार्ट में भी कई मरीज़ों में यूज़ किया जाता है। इनफैक्ट आजकल लगभग हर मरीज़ में स्टेंटिंग ही की जाती है हार्ट में। ऐसे ही हम जांघ की नस में स्पेशल स्टेंट्स होते हैं, यानी कि छल्ले होते हैं, धातु की बनी हुई नलियाँ होती हैं, उनको हम इन आर्टरीज़ में डाल सकते हैं, जिससे वो मैकेनिकली वो वहाँ पर हमेशा रहेंगे और उस नस को खोल के रखने की कोशिश करेंगी। ये स्टेंट्स बहुत ही स्पेशलाइज्ड होते हैं, क्योंकि आप इस बारे में इमेजिन कर सकते हैं कि जब ये स्टेंट्स जांघ में यूज़ होते हैं और हमारी जांघ की नसों में कितने ज़्यादा फोर्सेस होती हैं, कितनी ज़्यादा ताकतें होती हैं जब हम चलते हैं, तो बहुत चांसेस हैं कि ये स्टेंट टूट सकते हैं या ट्विस्ट हो सकते हैं, क्योंकि इनको बहुत कुछ, बहुत सारे फोर्सेस सहने पड़ते हैं। इसलिए स्टेंट्स बहुत फ्लेक्सिबल होते हैं, ये इतनी आसानी से ब्रेक नहीं होते हैं। बट स्टेंट से भी बेहतर टेक्निक अगर हम बात करें तो ड्रग कोटेड टेक्निक्स होती हैं, जिनमें हम आ, कुछ दवाइयाँ ऐसी लगी होती हैं हमारे स्टेंट्स में या बलून में, जिन दवाइयों को हम अफेक्टेड एरिया में छोड़ सकते हैं। मतलब नस का जो हिस्सा हमारा बंद हो गया वहाँ पे वो हिस्सा फिर से बंद ना हो, प्लाक फिर से ना बने, इसके लिए हम कुछ स्पेशलाइज्ड दवाइयाँ होती हैं, वो ड्रग कोटेड बलून्स के माध्यम से या ड्रग एल्यूटिंग स्टेंट्स के माध्यम से हम उस दवाई को वहाँ तक पहुँचा सकते हैं। ऐसी तकनीक के बाद वहाँ पे ब्लॉकेज होने की संभावना और कम हो जाती है, क्योंकि हमारा एम क्या है, देखिए हमारा उद्देश्य ये है कि मरीज़ अपने जीवन काल में लंबे से लंबे समय तक बिना रिपीट किसी समस्या के अपने पैर को संभाल के रख सके और उसकी ब्लड सप्लाई बनी रहे, उसकी ब्लड सप्लाई फिर से ब्लॉक ना हो। तो हम ये तो बताते ही हैं मरीज़ों को कि आपको तंबाकू का सेवन कभी नहीं करना है, आजीवन कभी नहीं करना है, डायबिटीज़ का स्ट्रिक्ट कंट्रोल रखना है, कोलेस्ट्रॉल अगर गड़बड़ है उसको कंट्रोल में रखना है, अपना वज़न कम करना है, रोज़ाना चलना फिरना है, हल्का व्यायाम करना है, सेडेंट्री लाइफ स्टाइल नहीं अपनानी है। लेकिन उसके साथ हम ऐसी टेक्निक्स भी अब हमारे पास, ऐसे इंस्ट्रूमेंट्स भी हमारे पास आ गए हैं, जैसा मैंने आपको बताया ड्रग एल्यूटिंग स्टेंट्स आ गए हैं।
जो लंबे समय तक आपकी नसों को खोल के रखने में आपकी हेल्प करेंगे। और मैं गर्व के साथ ये बताना चाहूँगा कि यही इसी नोबल अस्पताल में हमने पिछले कुछ महीनों पहले ही मध्य भारत का पहला ड्रग एल्यूटिंग स्टेंट जो है वो यूज़ किया था। ये हमारे नॉलेज में मध्य प्रदेश और पूरे उत्तर प्रदेश और राजस्थान में पहले कभी यूज़ नहीं किया गया है। और जिन मरीज़ में यूज़ किया गया उन मरीज़ का पैर अभी काफ़ी अच्छी स्थिति में है और हम आशा करते हैं कि आगे भी रहेगा। तो मेरा संदेश जो डायबिटिक फुट के मरीज़ों के लिए है वो ये है कि वो उनको घर पर रहकर भी अपने पैरों का डॉक्टर बनकर रहना है। उनको घर पर रहकर भी अपने पैरों की तरफ भी उतना ही ध्यान देना है जितना वो अपनी किडनी की तरफ, अपनी आइज़ की तरफ, अपनी हार्ट की तरफ ध्यान दे रहे हैं। अगर उनको किसी भी स्टेज पे ऐसा लगता है कि उनके पैर सुन्न हो रहे हैं या ऐसा लगता है कि उनको थोड़ा चलने पर पैरों में दर्द होने लगता है, तो ये डायबिटिक फुट के आर्टीरियल डिसीज़ की शुरुआती साइंस है। और शुरुआती साइंस में ही अगर वो हमारे पास कंसल्टेशन के लिए आ जाएं तो ये बहुत ही आसान होता है कि हम उनकी बंद होती ब्लड सप्लाई को फिर से टाइमली खोल सकें और बेस्ट रिजल्ट्स उनके लिए हम निकाल सकें। और उन मरीज़ों के लिए भी जिनका पैर काला पड़ने लगा है या काला पड़ चुका है या जिनको घाव बन गए पैरों में भी, उनको मैं ये संदेश देना चाहूँगा कि सिर्फ पैर काटना ही इलाज नहीं है, पैर को बचाना हमारा पहला एम होना चाहिए। ब्लड सप्लाई रिस्टोर करने के बाद भी अगर पैर का कुछ ऐसा हिस्सा रह जाता है जो ऑलरेडी डेड हो चुका है तो उसको तो खैर हम नहीं बचा सकते, लेकिन पैर को बचाना, डिसेबिलिटी से बचना हमारा प्राइमरी एम होना चाहिए। इस, इसी के साथ मैं अपनी टॉक को यहीं समाप्त करता हूँ। Thank you so much.